Hockey Khelti Ladkiyan, कात्यायनी। आज शुक्रवार का दिन है और इस छोटे से शहर की ये लड़कियाँ खेल रही हैं हॉकी। खुश हैं लड़कियाँ, फिलहाल खेल रही हैं हॉकी, कोई डर नहीं। बॉल के साथ दौड़ती हुई, हाथों में सादे स्टिक, वे हरी घास पर तैरती हैं। चूल्हे की आँच से, मूसल की धमक से दौड़ती हुई बहुत दूर आ जाती हैं। वहाँ इंतजार कर रहे हैं उन्हें देखने आए हुए वर पक्ष के लोग। वहाँ अम्मा बैठी राह तकती है कि बेटियाँ आएँ तो संतोषी माँ की कथा सुनाएँ और वे अपना व्रत तोड़ें। वहाँ बाबूजी प्रतीक्षा कर रहे हैं दफ्तर से लौटकर पकौड़ी और चाय की। वहाँ भाई घूम घूम कर लौट आ रहा है चौराहे से, जहाँ खड़े हैं मोहल्ले के शोहदे रोज की तरह। लड़कियाँ हैं कि हॉकी खेल रही हैं। लड़कियाँ पेनल्टी कॉर्नर मार रही हैं, लड़कियाँ पास दे रही हैं, लड़कियाँ गोल गोल चिल्लाती हुई बीच मैदान की ओर भाग रही हैं। लड़कियाँ एक दूसरे पर ढह रही हैं, एक दूसरे को चूम रही हैं और हंस रही हैं। लड़कियाँ फाउल खेल रही हैं। लड़कियों को चेतावनी दी जा रही है और वे हंस रही हैं कि ये जिंदगी नहीं है। इस बात से निश्चिंत है लड़कियाँ, हंस रही हैं रेफरी की चेतावनी पर। लड़कियाँ बारिश के बाद की नम घास पर फिसल रही हैं और गिर रही हैं और उठ रही हैं। वे लहरा रही हैं, चमक रही हैं और मैदान के अलग अलग मोर्चों में रह रह कर उमड़ घुमड़ रही हैं। वे चीख रही हैं, सीटी मार रही हैं और बिना रुके भाग रही हैं एक छोर से दूसरे छोर तक। उनकी पुष्ट टांगे चमक रही हैं नृत्य की लयबद्ध गति के साथ। और लड़कियाँ हैं कि निर्द्वंद निश्चिंत हैं, बिना ये सोचे कि मुँह दिखाई के रस्म करते समय सास क्या सोचेगी। इसी तरह खेलती रहती लड़कियाँ, निस्संकोच निर्भीक, दौड़ती भागती और हंसती रहती इसी तरह, और हम देखते रहते उन्हें। पर शाम है कि होगी ही। रेफरी है कि बाज नहीं आएगा सीटी बजाने से, और स्टिक लटकाए हाथों में एक भीषण जंग से निपटने की तैयारी करती लड़कियाँ लौटेंगी घर। अगर ऐसा ना हो तो समय रुक जाएगा। इंद्र मरुत वरुण सब कुपित हो जाएँगे, वज्रपात हो जाएगा, चक्रवात आ जाएगा। घर पर बैठे देखने आए वर पक्ष के लोग पैर पटकते चले जाएँगे। बाबूजी घुस आएँगे गरजते हुए मैदान में, भाई दौड़ता हुआ आएगा और झोंट पकड़कर घसीट ले जाएगा। अम्मा कोसेगी, किस घड़ी में पैदा किया था ऐसी कुलच्छनी बेटी को। बाबूजी चीखेंगे, सब तुम्हारा बिगाड़ा हुआ है।
घर फिर एक अंधेरे में डूब जाएगा, सब सो जाएंगे। लड़कियां घूरेंगी अंधेरे में, खटिया पर चित्त लेटी हुई, मां की लंबी सांसें सुनती, इंतजार करती हुई कि अभी वे आकर उनका सर सहलाएंगी। सो जाएंगी लड़कियां। सपने में दौड़ती हुई बॉल के पीछे, स्टिक को साधे हुए हाथों में पृथ्वी के छोर पर पहुंच जाएंगी और गोल गोल चिल्लाती हुई, एक दूसरे को चूमती हुई लिपट कर धरती पर गिर जाएंगी।